जय हिंद दोस्तों, वीडियो में आपका स्वागत है। ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें भी अगर मैं बात करूं तो पर्टिकुलरली हम यदि उन युवा साथियों की बात करते हैं जो Indianarmy की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हीं के लिए ये हमारा वीडियो है। दोस्तों, जैसा कि हमें पता है कि हमारी जो 25 जुलाई को होने वाली लिखित परीक्षा किसी कारणवश सेना के द्वारा स्थगित कर दी गई है और अगली परीक्षा की डेट अभी तक हमारे पास नहीं है। तो काफ़ी ऐसे स्टूडेंट जो लिखित परीक्षा देने वाले थे उनके साथ मैं कांटेक्ट में हूँ और उनका यही कहना है कि उनसे अब पढ़ा नहीं जा रहा है, वो काफ़ी परेशान है कि उनकी परीक्षा होगी या नहीं होगी। दोस्तों, यहाँ इस बात का आपको ध्यान रखना है, आपकी परीक्षा को केवल आगे स्थगित किया गया है, इसको कैंसिल नहीं किया गया है। तो ये परीक्षा आपकी डेफिनेटली होगी, एक डेढ़ महीने के अंदर आपका एग्ज़ाम इसका हो जाएगा। तो दोस्तों, अपनी जो तैयारियां हैं उनको आप और ज़्यादा बढ़ा लें, क्योंकि इसमें जो हमारा मेरिट है वो थोड़ा ऊपर जाने वाला है, क्योंकि जो बच्चे हैं उनको पढ़ने के लिए काफ़ी समय मिल चुका है। तो दोस्तों, अपनी पढ़ाई मत छोड़ें और इसीलिए आपके रिवीजन के लिए हम लेकर आए हैं आपके लिए एक GK का 25 क्वेश्चन का एक क्वेश्चन सेट। तो उम्मीद करता हूं आप वीडियो को पूरी देखेंगे, अंत तक देखेंगे और वीडियो ख़त्म होने के बाद हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट करेंगे कि आपने 25 में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न गवाते हुए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं।
तो ये रहा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, जल्दी से आप इसका आंसर कमेंट करेंगे। स्वामी विवेकानंद के गुरु का क्या नाम था? तो क्या नाम था जी? रामकृष्ण परमहंस। जिस जिसका ऑप्शन सी है वो आंसर बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सांची का स्तूप किसके शासनकाल को निर्धारित करता है? जल्दी से दोस्तों बताएंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो सांची का स्तूप किसके शासनकाल को निर्धारित करता है जी? ये करता है आपका मौर्य। जी हाँ, right answer is Maurya. Ashoka ने इसको बनाया था और अशोक किससे संबंधित है जी? तो ये मौर्य से संबंधित है। Next is question number 3, जल्दी से आंसर देंगे। बुद्ध के उपदेशों की भाषा क्या थी? देखिए दोस्तों, यदि आप आर्मी की तैयारी कर रहे हैं तो महात्मा बुद्ध से रिलेटेड हर क्वेश्चन की आपको जानकारी होनी चाहिए। बुद्ध के उपदेशों की भाषा क्या थी? बुद्ध के उपदेशों की भाषा क्या थी जी? किस भाषा में बुद्ध ने उपदेश दिए थे? राइट आंसर इज पाली में दिए थे। चलिए next question, question number 4, निम्न में से एशिया का अंडे का कटोरा किसे कहा जाता है? जल्दी से आंसर बताएंगे। और अंडे का कटोरा किसे कहा जाता है एशिया का? Right answer is Andhra Pradesh. जिस इसका आंध्र प्रदेश है, उन भाइयों का आंसर बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेलवे में यात्रा के लिए 100% की रियायत किस रोग के रोगी को दी गई है? मतलब वह कौन सा रोगी है यदि वो ट्रेन में सफ़र करेगा तो उसका 1% भी किराया नहीं लगेगा, मतलब 100% उसको फ्री यात्रा की सुविधा दी गई है। तो राइट आंसर इज एड्स।
एड्स की बीमारी वाले मरीज को। चले next question, question number six, झूम शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता है? जल्दी से इसका आंसर देंगे दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। झूम शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता है? तो झूम शब्द जो यूज़ होता है किसके लिए होता है जी? सीढ़ी खेती के लिए होता है, जनजातीय खेती के लिए होता है, ढलानों की खेती के लिए है, स्थानांतरित खेती के लिए होता है। जल्दी से इसका आंसर देंगे। तो झूम खेती का संबंध है स्थानांतरित खेती से, मतलब कि कुछ समय एक जगह खेती करके उस जगह को छोड़ के दूसरी जगह खेती की जाती है, ठीक है, और उस जगह पर काफ़ी समय बाद खेती की जाती है, उसी को हम झूम खेती कहते हैं। हाँ, सोने का सबसे अधिक उत्पादन कौन सा देश करता है? जी हाँ दोस्तों, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएंगे। ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। तो सोने का सबसे अधिक उत्पादन करता है दक्षिण अफ्रीका। जी हाँ दोस्तों, दक्षिण Africa. Next question, question number eight, Nilgiri की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? I repeat, Nilgiri की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? जल्दी से इसका राइट आंसर आप कमेंट करेंगे। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, नीलगिरी की जो पहाड़ियाँ रहती है वो कहाँ है जी? वो है तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, क्वेश्चन नंबर नाइन, हैदराबाद शहर किस नदी के किनारे बसा है? बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है आर्मी के पेपरों में दोस्तों, तो इसको ध्यान से देखेंगे। जो हैदराबाद जो शहर है बोलता है किस नदी के किनारे बसा है, तो हैदराबाद शहर बसा है मूसी नदी के किनारे। राइट आंसर इज मूसी नदी। Next question, question number tenth, Sindhu घाटी सभ्यता के लोगों द्वारा कौन सी धातुएं प्रयोग में लाई जाती थी? जल्दी से इसका राइट आंसर करेंगे दोस्तों। और देखिए सिंधु घाटी सभ्यता भी आर्मी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों द्वारा जो धातुएं प्रयोग में लाई जाती थी वो थी तांबा व कांसा। राइट आंसर इज तांबा व कांसा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में है? गायत्री मंत्र का जो उल्लेख है वो किस वेद में है दोस्तों? वो है आपका ऋग्वेद में। Right answer is Rigveda. Question number twelve, द्वितीय तराइन के युद्ध में कौन पराजित हुआ था? जल्दी से इसका राइट आंसर देंगे। द्वितीय तराइन के युद्ध में कौन पराजित हुआ था जी? तो द्वितीय जो तराइन का युद्ध है वो देखो ग्यारह सौ बानवे में हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की हार हुई थी। तो कौन पराजित हुआ जी? पृथ्वीराज चौहान। और किसने इसको हराया था? मोहम्मद गौरी ने इसको हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, डैश डैश की खोज अमीर खुसरो ने की। तो अमीर खुसरो ने भाई किसकी खोज की थी? जल्दी से इसका राइट आंसर बताएंगे। अच्छा, अमीर खुसरो ने किसकी खोज की थी? तो अमीर खुसरो ने जो खोज की थी वो सितार की की थी। कई बार ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से भी पूछा जाता है कि अमीर खुसरो क्या बजाते थे? तो वो बजाते थे सितार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर चौदह, जजिया क्या था? जी हाँ दोस्तों, जजिया क्या था काफ़ी बार ये पूछा जाता है। तो जजिया एक तरह का एक कर था, और किस पे वो कर था? वो एक धार्मिक कर था। चले नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? तो ये बनवाया था शेरशाह सूरी ने दोस्तों, शेरशाह सूरी। देखिए ज़्यादा समय मैं आपको नहीं दे रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि आपकी तैयारियाँ जोरों पर है। ये सिर्फ आपका एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें आपको बहुत ही कम समय में अपना आंसर देना है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी सभ्यता सबसे पुरानी मानी जाती है? तो सबसे पुरानी जो सभ्यता है वो कौन सी है दोस्तों? मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, क्वेश्चन सेवनटीन, निम्न में से कौन सी भारत के संविधान की विशेषता नहीं है? तो राइट आंसर इज कौन सा है? जल्दी से इसको टिक करेंगे। राइट आंसर है डी, दोहरी नागरिकता। देखिए हम भारतीय संविधान की बात करेंगे, हमारा संविधान लिखित भी है, स्वतंत्र न्यायपालिका भी है, आपातकालीन शक्तियां भी है, लेकिन दोहरी नागरिकता का प्रावधान हमारे संविधान में नहीं है, तो ये इसकी विशेषता नहीं है। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर एटीन, राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? जल्दी से इसका राइट आंसर बताएंगे। तो राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है जी? बारह सदस्यों को ये मनोनीत करता है। अगर यहीं पूछ ले कि राष्ट्रपति जो है लोकसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है, तो दो सदस्यों को मनोनीत करता है। दोस्तों अपने ध्यान रखना, जो राष्ट्रपति से संबंधित आपसे डेफिनेटली आर्मी के पेपर में एक नया क्वेश्चन पूछा जाएगा, अब ना जाने वो क्या होगा, लेकिन आपने राष्ट्रपति के बारे में डिटेल में पढ़ना है कि राष्ट्रपति की क्या शक्तियां हैं, कौन सा पद दिलाता है, कितनी उम्र रहती है, किसको त्यागपत्र देता है। इस तरह से जितने भी क्वेश्चन आपके राष्ट्रपति से रिलेटेड बनते हैं वो आपने हंड्रेड परसेंट पढ़ के ही एग्जामिनेशन हॉल में जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, किस भारतीय प्रधानमंत्री की मृत्यु विदेश दौरे में हुई थी? तो विदेश दौरे में किसकी मृत्यु हुई थी भाई, जल्दी से बताएंगे उसके नाम। तो वो हैं श्री लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री की जो है मृत्यु 1966 में ताशकंद जो है दौरे में हुई थी, ताशकंद में हुई थी, पूछ लिया जाता है कई बार। नेक्स्ट इज ट्वेंटी, भारत में करेंसी नोट छापने वाला प्रेस कहाँ है? जो हमारी करेंसी है, जो नोट है, यदि हम भारत में बात करें तो भारत में कहाँ छपते हैं? तो छपते हैं जी अपना कहाँ, जल्दी से आंसर बताएंगे। ऑप्शन ए नासिक। नासिक कहाँ पड़ा? महाराष्ट्र में। Next question, question number twenty one, Kuwait की मुद्रा क्या है? दोस्तों मैं फिर से ये बात भी आपको रिपीट कर रहा हूँ कि यदि आप रिटन टेस्ट में जा रहे हैं तो आपको मुद्राओं का नॉलेज होना चाहिए कि किस देश की कौन सी मुद्रा है, और डेफिनेटली आपसे मुद्रा का एक क्वेश्चन बनता है। तो बोलता है कुवैत की मुद्रा कौन है, तो जल्दी से राइट आंसर बताएंगे। कुवैत की मुद्रा है दिनार। चलिए next question, question number twenty two, Durand cup का संबंध किस खेल से है? ये कप भी आपको पता होना चाहिए डेफिनेटली कि किस गेम के लिए कौन सा कप रहता है। तो डूरंड कप का जो संबंध है वो किससे है भाई जी? फुटबॉल से है। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से गोदान के लेखक कौन है? गोदान के लेखक कौन है?
तो गोदान के लेखक इनमें से हैं, वो हैं मुंशी प्रेमचंद। कौन है जी? मुंशी प्रेमचंद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 24, सहस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन पूछा जाता है झंडा दिवस कब मनाया जाता है या सहस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है। दोस्तों आपको याद होगा जब आप स्कूल में पढ़ते होंगे तो स्कूल में हर साल एक दिन जो है बच्चों को एक फ्लैग दिया जाता था जिसको हम अपनी वर्दी पे चिपका के रखते थे, जिस पे लिखा होता था सहस्त्र सेना झंडा दिवस या झंडा दिवस लिखा होता था। तो दोस्तों कब मनाया जाता था या ये कब दिया जाता था? तो सहस्त्र सेना जो झंडा दिवस है दोस्तों वो मनाया जाता है आपका 7 दिसंबर को। अब देखिए दोस्तों, आप सेना की तैयारी कर रहे हैं तो सेना के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि वर्तमान में जो है कौन सा सेना का अध्यक्ष है, जल सेना का कौन है, थल सेना का कौन है, वायु सेना का अध्यक्ष कौन है, ठीक है जी। इसके अलावा कितनी इसकी कमानें हैं हमारी सेना की, या कौन कौन से दिवस सेना से संबंधित है कि सेना दिवस कब मनाया जाता है, झंडा दिवस कब मनाया जाता है। तो ये छोटी मोटी जानकारी आपको 100% होनी चाहिए यदि आप सेना के टेस्ट में जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपका 25, सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? जल्दी से आंसर देंगे। ये थी M Fatima Bibi. Right answer is M Fatima Bibi. तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो और इस तरह से सेना से संबंधित प्रश्नों को अगर आपने जानना है, अपना रिवीजन करना है, अपनी तैयारी को और बेटर करना है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।